इस बार नीट एग्जाम को लेकर पूरी तरह से घिरी हुई है। ये मुद्दा सिर्फ एग्जाम के लीक होने तक सीमित नहीं है। इस एग्जाम में इस बार जो गड़बड़ियां पाई गई हैं, चाहे वो पटना में पेपर लीक का मामला हो जिसकी जांच छानबीन पटना पुलिस कर रही है, चाहे वो गोधरा में एग्जामिनेशन हॉल के सेटअप का हो कि भाई कहाँ बैठना है, किस तरह पेपर देना है, और चाहे वो ग्रेस मार्क्स देने का हो। भाई किसी पेपर में 720 मार्क्स का जो पेपर है उसमें ग्रेस मार्क्स इतने दे दिए जाएं कि बच्चे के 720 आउट ऑफ 720 आ जाए, और वो भी छह के छह बच्चे हरियाणा के एक झज्जर सेंटर से, ऐसा कैसे संभव है?
बिल्कुल।
तो जब कोई संस्था किसी एग्जाम के लिए इतने सारे सवालों से घिरी हो, कोई सवाल हमारे देश के भविष्य को निर्धारित करता हो, हमारे भविष्य के डॉक्टर कैसे होंगे, हमें जुगाड़ू डॉक्टर चाहिए या पढ़ाऊ डॉक्टर चाहिए, इस बात का सवाल है जो हमारे देश का भविष्य तैयार कर रहा हो।
जी।
तो ऐसे एग्जाम के ऊपर अगर एक छोटा सा भी प्रश्न उठ जाए तो वो एग्जाम दोबारा होना चाहिए। सर देखिए, घबराने की जरूरत उन बच्चों को बिल्कुल भी नहीं है जिन्होंने अपनी मेहनत के दम पर अपनी रैंक लेकर आए हैं, बल्कि वो बच्चे खुद भी चाहते हैं कि उन्हें क्या पता पेपर सिर्फ पटना में ही लीक हुआ है, पटना में तो पकड़ा गया है, पता नहीं ना जाने कितने सेंटर्स भी लीक हुआ है।
जी।
गोधरा का एक सेंटर तो पकड़ा गया है, क्या ये फ्रेम था? ऐसे गोधरा जैसे पता नहीं कितने सेंटर हैं जो पकड़े गए हैं। पंद्रह बच्चे तो एनटीए मान चुका है कि हमने इन्हें ग्रेस दिए हैं, लेकिन वो बताने को तैयार नहीं है कितने ग्रेस दिए हैं। तो ये गड़बड़ियां तो सारी ऐसी हैं जो सामने आ चुकी हैं, और ना जाने कितनी ऐसी गड़बड़ियां हैं जो सामने अभी तक नहीं आई हैं।
नहीं है। उनमें से एक का जिक्र मैं करता हूं, एक स्टेट के अंदर नाम नहीं लूंगा, वहां के बच्चे आ गए कि भाई परीक्षा सेंटर पर 45 मिनट तक हमारे पास पेपर नहीं था और हमें भी उनके अंदर शामिल किया जाए जो एग्जाम दे रहे हैं। तो जब एक तार खुलता है तो फिर चारों तरफ रस्सी को खोल देता है।
सर आप इस सिस्टम में अगर इस पेपर के लिए एनटीए का रवैया देखें तो शुरुआत से पेपर के बाद 5 मई को पेपर हुआ था, 6 मई को पेपर होने के बाद एनटीए कहता है कि सिर्फ एक भरतपुर के सेंटर को छोड़कर सब जगह पेपर बहुत बढ़िया हुआ है, कैमरे लगे, कैमरे, कैमरे लगे हुए हैं, हमने सब जगह पेपर देखा है, कहीं हमारी ऐसी गड़बड़ी नहीं हुई।
कैमरे लगे हुए थे हमारे पास, हमने देखा है, ये और बोल रहा है।
फिर वो तो रिजल्ट आ गया, Supreme Court में बात चली गई। अगर विजेंद्र जी रिजल्ट में 719 या 718 नंबर नहीं आए होते तो आप ये मानिए ये ग्रेस का मैटर कभी सामने नहीं आया होता। ये भ्रष्टाचार हुआ है या नहीं हुआ है वो मैं नहीं बोलूंगा, लेकिन जो गड़बड़ी हुई है।
जी। अच्छा, लेकिन मैंने हर तरीके से मैंने हर तरीके से कैलकुलेट करके देखा, मैं कभी किसी भी सूरत में उन्नीस सात सौ सात सौ उन्नीस और सात सौ अट्ठारह नंबर को कैलकुलेट नहीं कर पाया। आप कर पाए थे क्या?
719 सर कभी आ ही नहीं सकते। ये पेपर का जो नेचर है, इसमें पेपर में हर क्वेश्चन प्लस फोर चार नंबर का है।
चार नंबर का है।
सही करोगे चार नंबर मिलेंगे, हाँ माइनस वन होगा।
और अगर नेगेटिव मार्किंग हुई तो माइनस वन होगा, नहीं की तो जीरो है।
तो अगर किसी बच्चे ने सारे क्वेश्चन के सही कहे तो 720 मिलेंगे, अगर वो एक क्वेश्चन छोड़कर आया है तो उसे 716 मिलेंगे, और मान लो उसका एक क्वेश्चन गलत हो गया है तो उसको 715 मिलेंगे।
जी जी जी
719 और 718 नंबर इस पेपर में आने का सवाल ही नहीं होता।
जी
अगर ये 718 और 719 नंबर रैंक्स में नहीं आए होते विजेंद्र जी, तो मैं पूरा दावे से कह सकता हूं एनटीए कभी स्वीकार नहीं करता कि हमने ग्रेस मार्क्स भी दिए हैं।
जी ठीक है
कहूंगा सरकार और एनटीए से अब जाके ये अपेक्षा रखता हूं कि वो पेपर को रद्द करे और दोबारा नीट कराने के फैसले को जल्द से जल्द ले, क्योंकि अभी सबसे ज्यादा परेशान कौन है?
जी।
ना कांग्रेस परेशान है, ना बीजेपी परेशान है, ना कोई परेशान है।
बच्चे परेशान हैं, परिवार परेशान है,
सबसे ज्यादा परेशान है बच्चे और उनका परिवार, जिनका भविष्य इस पेपर पे निर्भर कर रहा है।
ठीक बात है।
तो मैं सरकार से चाहूंगा कि जल्द से जल्द इस पेपर को रद्द करे और आने आने वाले रीनीट की
अच्छा, एक और चीज भाई, जब राजस्थान में ऐसा होता तो आरपीएससी को रद्द करने की बात होती थी, लेकिन उसको करना आसान नहीं है। क्या एनटीए को रद्द किया जा सकता है? जीरो से उसको गढ़ा जा सकता है? क्योंकि अगर अंदर वही लोग बैठे रहेंगे जिनको लेकर पूरे देश के अंदर कंफ्यूजन है, तो अगले एग्जाम पर भी यही कंफ्यूजन होगी।
सर उसके लिए एक कमेटी दोबारा निर्धारित की जा सकती है जो इस पेपर को दोबारा जो होने वाले रीनीट को देखे, उसकी देखरेख में पेपर हो।
जी।
और वैसे सर मैं एक बात बताना चाहूंगा, हमारे जो जुड़े हुए पैनल में उन्होंने बताया 97 में आईआईटी जेई का पेपर लीक हुआ था।
लीक हुआ,
लीक नहीं मतलब आप ये मानिए एक एग्जामिनेशन हॉल में एक बच्चे ने पेपर देखकर भी सही कहा, अरे ये तो सारे वही क्वेश्चन है जो मैंने कल करके आया था। ये बात इन्विजिलेटर ने आईआईटी के प्रोफेसर्स को बताई। अगले दिन सुबह सात बजे मीटिंग हुई और साढ़े सात बजे फैसला हो गया कि पेपर आईआईटी जेई का दोबारा होगा।
ठीक
तो ये चीज है जो विश्वसनीयता को पैदा करती है, बढ़ाती है। तो ऐसी विश्वसनीयता।
ठीक है, शुक्रिया सर हमारे साथ जुड़ने के लिए। बोलिए।